नमस्कार साथियों, स्वागत है हमारे YouTube channel MNP knowledge school में। साथियों, आज हम बात करेंगे एलआईसी के दो मनी बैक प्लान के बारे में, 820 और 821 नंबर, जिसको हम लोग 20 और 25 वर्षीय धन वापसी योजना भी कहते हैं। साथियों, एलआईसी हिंदुस्तान की एकमात्र सरकारी जीवन बीमा कंपनी है, सबसे पुरानी जीवन बीमा कंपनी है और सबसे बड़ी जीवन बीमा कंपनी है, जिसको भारत सरकार की गारंटी प्राप्त है। एलआईसी जो भी पॉलिसी करती है, जो बोनस डिक्लेयर करती है, जो भी वादा करती है, वो भारत सरकार के द्वारा उसकी जिम्मेदारी ली जाती है और भारत सरकार उसको पूरी तरीके से 100% गारंटी देता है। इसलिए जब भी इंश्योरेंस पॉलिसी कराइए तो एलआईसी से ही कराइए। मनी बैक यानी धन वापसी। मनी बैक का मतलब ये होता है कि आप एक निश्चित अवधि तक प्रीमियम देंगे और कुछ समय के बाद आपको पैसा वापस मिलता रहेगा। ठीक है, छोटा-छोटा अमाउंट आप प्रीमियम के रूप में देते हैं एलआईसी को, और इन दोनों प्लान में हर पांचवें साल पे आपको बीमा धन का, यानी जितने की आपने पॉलिसी ली है उसका कुछ परसेंट आपको वापस मिलता रहता है। तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। साथियों, आप एक व्यवसायी हैं, नौकरी पेशा व्यक्ति हैं, गृहिणी हैं, छात्र हैं, या कहीं भी आप कुछ भी आप काम करते हैं, अगर हर पाँच साल पे आपको ठीक-ठाक पैसा वापस मिलता रहे तो एक कॉन्टिन्यूटी बरकरार रहती है, फाइनेंशियल कॉन्टिन्यूटी, और आप दिमागी तौर पे निश्चिंत रहते हैं। और सबसे अच्छी बात क्या है कि आए हुए मनी बैक, जो हर पाँच साल पे आपको मनी बैक मिलता है, उसमें जो मनी बैक होता है आप देखेंगे तो लगभग ढाई तीन साल का प्रीमियम जो है के बराबर वो मनी बैक होता है। यानी एक बार मनी बैक आपका पाँच साल के बाद आ गया तो छठवें, सातवें और आठवें साल का प्रीमियम आप लगभग लगभग उस मनी बैक से ही दे पाएंगे। यानी आगे के प्रीमियम की जो चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है। साथियों, दो प्लान है जैसा मैंने बताया आपको मनी बैक का। पहला 820 नंबर है, दूसरा 821 नंबर है। 820 नंबर जो होता है वो 20 साल के लिए होता है, जिसमें प्रीमियम हम जो हैं 15 साल तक देते हैं, और 821 नंबर वो आपका 25 इयर्स के लिए होता है, जिसमें प्रीमियम हम 20 साल तक देते हैं। इसका नाम 20 वर्षीय धन वापसी योजना है और इसका नाम 25 वर्षीय धन वापसी योजना है।
आइए देखते हैं कि ये प्लान लेने के लिए अर्हता क्या है, योग्यता क्या है। सबसे पहला जो प्लान है 820 नंबर, जो 20 साल के लिए होता है, जिसको 20 वर्षीय धन वापसी योजना कहते हैं, उसमें न्यूनतम जो उम्र है वो 13 साल कंप्लीट होना चाहिए, यानी कि 13 साल का कोई व्यक्ति ये प्लान मिनिमम ले सकता है। अधिकतम उम्र 50 साल, यानी 50 साल तक का व्यक्ति मैक्सिमम जो लिमिट है वो भी ये प्लान ले सकता है, यानी कि 13 से लेके 50 साल तक के लोग ये योजना ले सकते हैं। 13 से कम नहीं, 50 से ज़्यादा नहीं। न्यूनतम बीमा 1 लाख का है और वो भी सवा गुना बीमा। जैसा मैंने आपको अभी कुछ वीडियो पहले जीवन आनंद बताया था, उसमें भी मैंने बताया था कि आपका सवा गुना बीमा होता है। धन वापसी योजना में भी सवा गुना बीमा होता है, यानी बीमा 1 लाख का होगा, लेकिन अगर कुछ हो जाता है तो एल आई सी सवा लाख रुपए देगी। 10 लाख का बीमा अगर होगा, अगर कुछ हो जाता है तो साढ़े बारह लाख रुपए बोनस के साथ एल आई सी वापस करेगी। इसी को सवा गुना बीमा कहते हैं। तो न्यूनतम बीमा 1 लाख का होगा, अधिकतम बीमे की कोई लिमिट नहीं है। और जो 820 नंबर प्लान है वो 20 साल तक चलेगा आपका बीमा, लेकिन प्रीमियम आपको सिर्फ 15 साल तक देना होगा। यानी एक लाभ आपने और देखा है कि पॉलिसी तो 20 साल की है, लेकिन प्रीमियम सिर्फ 15 साल तक देना है। ठीक है। दूसरा जो प्लान है 821 नंबर, यानी 25 वर्षीय धनवापसी योजना, इसमें भी न्यूनतम उम्र 13 साल है, लेकिन इसमें अधिकतम उम्र जो है वो 45 ईयर्स है, यानी 45 ईयर्स से ऊपर की एज का व्यक्ति ये प्लान नहीं ले सकता है, यानी कि 13 टू 45। 820 नंबर जो प्लान था वो 13 से 50 था, ये 13 से 45 है। न्यूनतम बीमा इसमें भी 1 लाख का है और सवा गुना रिस्क कवर है, अधिकतम की कोई सीमा नहीं है। ये पॉलिसी 25 साल के आपको बीमा कवर देगी, लेकिन प्रीमियम इसमें भी सिर्फ 20 साल तक देना है, यानी कि पॉलिसी अवधि से 5 साल कम। साथियों, एक एक करके हम दोनों प्लान समझते हैं। सबसे पहले हम 820 नंबर प्लान समझते हैं, जो 820 number 20 year money back plan है। इस पॉलिसी में बीमा लेने के बाद हर 5 साल पे बीमा धन की 20% पॉलिसी धारक को वापस होगा। देखिए कैसे, जैसे आपने पॉलिसी ली है आज, ठीक है, जितने अमाउंट की आपने पॉलिसी ली है उसका 20% आपको 5 साल के बाद वापस मिल जाएगा। फिर से 20% 5 साल के बाद, यानी कि 10वें साल पे, ठीक है, फिर पंद्रहवें साल पे बीस परसेंट, यानी कि टोटल आपको साठ परसेंट पंद्रह साल में मिला के वापस हो गया। और जब मैच्योरिटी होगी बीसवें साल पे, तो मैच्योरिटी पे क्या मिलेगा बीसवें साल पे, यानी कि वो मिलेगा चालीस परसेंट जो बच गया, यानी कि साठ तो आपको पहले मिल चुका था, ठीक है, और प्लस उस समय तक का बोनस, ठीक है। आगे मैं एग्जाम्पल दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा एग्जैक्ट क्या है। और प्रीमियम मात्र आपको पंद्रह वर्ष ही देना है, जैसा मैंने बताया शुरुआत में बीस साल की पॉलिसी है, लेकिन प्रीमियम आपको सिर्फ फिफ्टीन ईयर्स तक देना होगा। एक एग्जाम्पल देखते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा। अगर किसी की व्यक्ति, किसी व्यक्ति की उम्र तीस साल है और उसने 820 प्लान लिया है, ब्रैकेट में पंद्रह का मतलब ये होता है कि उसको पंद्रह साल तक ही प्रीमियम देना है और बीमा दस लाख का है, तो पाँच साल के बाद, पाँच साल के बाद दस लाख का ट्वेंटी परसेंट, दस लाख का बीस परसेंट कितना हुआ, दो लाख रुपए हुआ, वो पाँच साल के बाद आपको वापस हो जाएगा। फिर दस साल के बाद दस लाख का बीस परसेंट फिर से, यानी कि दो लाख रुपए फिर वापस हो जाएगा। पंद्रह साल के बाद फिर से बीस परसेंट, यानी कि दो लाख रुपए फिर वापस हो जाएगा। और यहीं पे आपका प्रीमियम जो है स्टॉप हो गया, यानी फिफ्टीन ईयर्स तक आपको प्रीमियम देना था। अब मैच्योरिटी कब हो रही है, बीस साल के बाद हो रही है, तो मैच्योरिटी पे क्या मिलेगा, चार लाख, यानी दस लाख का कितना परसेंट, चालीस परसेंट जो बच गया। भाई साठ आपको यहाँ मिल गया, चालीस यहाँ बचा है, चालीस प्लस साठ जो है वो सौ होता है, तो चालीस परसेंट यहाँ मिला, प्लस बोनस और प्लस एडिशनल बोनस। बोनस और एडिशनल बोनस के बारे में अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारा जीवन लाभ का वीडियो ज़रूर देखें, और आप जीवन आनंद का भी वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने बोनस कैसे निकाला जाता है उसके बारे में विस्तार पूर्वक समझाया है। लेकिन आप ये याद रखिए यहाँ पे कि चालीस परसेंट प्लस आपको बोनस और एडिशनल बोनस मिलाकर बारह लाख बीस हज़ार रुपये मैच्योरिटी पे मिल जाएगा। यानी कि पंद्रह साल तक आपने प्रीमियम दिया और हर पाँच साल पे आपको दो दो लाख रुपए वापस हुआ और मैच्योरिटी पे बारह लाख बीस हज़ार रुपये और मिल गया अगर आपने पॉलिसी दस लाख की ली है तो। साथियों, शुरुआत में मैंने बताया था कि हर पाँच साल के बाद जो मनी बैक मिलता है उसमें करीब करीब ढाई तीन साल का प्रीमियम वो एडजस्ट हो मतलब कर लेता है। यानी कि अगर आपने दस लाख की पॉलिसी ली होगी तीस साल की एज पे, तो लगभग लगभग आप पाँच साल में चार लाख के आसपास आप जमा करेंगे टोटल पाँच साल मिला के, ठीक है। और आप देखेंगे चार लाख जमा करने के बाद आपको दो लाख वापस मिल जा रहा है, यानी जो जमा किया लगभग लगभग वो पैसा आपका वापस मिल गया। तो अब जब दो लाख वापस मिला तो आप आगे जो छठवें साल का, सातवें साल का, आठवें साल का जो प्रीमियम होगा वो आप इस मनी बैक से भी दे सकते हैं अगर आप चाहें तो। यानी कि अगर आपको ये लगे कि आगे का प्रीमियम हमको कैसे देना है तो ये ऑप्शन आपके पास है। नहीं तो एक और ऑप्शन होता है, आप इस मनी बैक को अगर किसी एफडी में या किसी सिंगल प्रीमियम प्लान में फिक्स कर देते हैं और इसको भी जैसे ये पाँच साल के बाद आपको जो मनी बैक मिला, इसको आप अगले पंद्रह साल तक यानी मैच्योरिटी तक आप फिक्स कर दीजिए, तो पंद्रह साल में आपका पैसा जो है लगभग लगभग तीन गुना हो जाता है, ठीक है, थ्री टाइम्स हो जाता है। ऐसे ही जो दस साल के बाद आपको मनी बैक मिलता है उसको आप दस साल के लिए फिक्स कर दीजिए, तो यानी पैसा आपका लगभग लगभग दो का चार लाख यानी डबल तो हो ही जाएगा, ठीक है। और वैसे ही जैसे ही फिफ्टीन ईयर्स का मनी बैक आपको मिला, उसको अगर आप पाँच साल के लिए फिक्स कर देंगे तो भी आपका दो का करीब तीन लाख रुपए आपको मिल जाएगा। यानी अगर आपको मनी बैक की ज़रूरत नहीं है तो आप इस मनी बैक को एफडी के रूप में या सिंगल प्रीमियम प्लान के रूप में फिक्स कर सकते हैं। तो उससे आपका जो मैच्योरिटी पे ये तो मिलना ही है बारह बीस, प्लस इस, इस एफडी की, इस एफडी की, इस एफडी, एफडी की मैच्योरिटी मिला के करीब आपका जो है बीस लाख से ऊपर आपका वो जो आपका टोटल अमाउंट आपको मिल जाएगा। एक ऑप्शन है, ये आपके ऊपर है, ठीक है। ऐसे ही 821 नंबर प्लान है जो आप 25 साल के लिए कराते हैं, जिसमें आपको प्रीमियम 20 साल तक देना होता है। इस प्लान को मैं समझाता हूं। जैसे 820 में आपको हर पाँच साल पे 20% मिल रहा था बीमा धन का, इसमें हर पाँच साल पे 15% मिलता है, ठीक है। देखिए इसको मैं समझा देता हूं कैसे। जैसे आपने पॉलिसी कराई, आज पाँच साल के बाद जितने की पॉलिसी है उसका 15%, दस साल के बाद जितने की पॉलिसी है उसका 15%, पंद्रह साल के बाद जितने की पॉलिसी है उसका 15% और 20 साल के बाद जितने की पॉलिसी है उसका 15%, यानी कि 60% इसमें भी आपको पहले 20 साल में वापस। अब 20 साल में प्रीमियम बंद हो गया, मैच्योरिटी कब हो रही है 25 साल पे, तो 40% बच गया, 60 प्लस 40 100 प्लस 25 साल का बोनस। इसकी बोनस ज़्यादा टाइम की है तो इसका रिटर्न भी ज़्यादा होगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्लान है। तो इसमें हम अगर इसका एग्जाम्पल देखें, हर पाँचवें, दसवें, पंद्रहवें और बीसवें वर्ष में बीमा धन का पंद्रह परसेंट वापस होता है और शेष राशि यानी चालीस परसेंट प्लस पच्चीस वर्ष का बोनस मैच्योरिटी पे मिल जाता है, ठीक है। और इस पॉलिसी में आपको प्रीमियम सिर्फ बीस साल तक देना है, पच्चीस साल तक नहीं देना है। इसका भी एक एग्जाम्पल देखते हैं। अगर व्यक्ति की उम्र तीस साल है और बीस साल तक वो प्रीमियम देता है और आठ सौ इक्कीस नंबर प्लान वो लेता है, दस लाख की पॉलिसी, तो दस लाख का पंद्रह परसेंट यानी डेढ़ लाख रुपए यहाँ मिलेगा। दस साल के बाद फिर डेढ़ लाख रुपए मिलेगा, फिर पंद्रह साल के बाद डेढ़ लाख रुपए मिलेगा और बीस साल के बाद डेढ़ लाख, यानी कि पंद्रह पंद्रह परसेंट आपको चार बार वापस मिल गया। मैच्योरिटी कब हो रही है? पच्चीस साल पे। तो पच्चीस साल पे क्या मिला? बीमा धन का चालीस परसेंट जो बच गया, यानी चार लाख रुपए प्लस बोनस और एडिशनल बोनस, ये मिला के आपका अमाउंट होगा सत्रह लाख पच्चीस हज़ार। साथियों, जो मैं अमाउंट ये बता रहा हूँ आपको, ये ये अमाउंट आपकी, जैसे मैंने 820 नंबर में बताया था, ये अमाउंट आपका मैच्योरिटी के टाइम का है, इसमें मनी बैक ये अलग है। इन दोनों को आप जोड़ेंगे तो ये अमाउंट आपका करीब सोलह लाख अट्ठारह लाख के आसपास आपका होगा। वैसे ही इस वाले प्लान में 821 नंबर प्लान में भी सत्रह लाख पच्चीस तो मैच्योरिटी पे मिला ये सारा ऐड होकर, प्लस ये है, यानी सत्रह लाख पच्चीस हज़ार प्लस छः लाख, यानी करीब तेईस लाख पच्चीस हज़ार रुपए। ठीक है, इसमें भी अगर आप पाँच साल में डेढ़ लाख आपको वापस हो रहा है तो इसमें भी आप देखेंगे कि अगले ढाई तीन साल का प्रीमियम इससे आप दे पाएंगे, तो आगे की प्रीमियम में भी आपको टेंशन आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप एफडी कर देंगे, जैसा मैंने आपको एक एग्जांपल दिया, जैसे इसको आप बीस साल के लिए कर दीजिए, इसको पंद्रह साल के लिए, इसको दस साल के लिए और इसको पाँच साल के लिए, तो ये अमाउंट जो आपका तेईस लाख का था दोनों मनी बैक और ये जोड़ के, वो करीब पैंतीस लाख के आसपास पहुंच जाएगा। एफडी या एलआईसी में ही कोई सिंगल प्रीमियम प्लान अलग अलग से आप करते हैं इन मनी बैक का, तो आपको एक अच्छा लाभ मिल जाएगा। ठीक है साथियों, ये तो हुआ मैच्योरिटी की बात। अगर डेथ हो जाती है तो दोनों ही प्लान में अगर अवधि के दौरान डेथ हो जाती है तो जितने की पॉलिसी है उसका सवा गुना प्लस उस समय तक का बोनस तुरंत नॉमिनी को मिल जाएगा। और अगर मनी बैक मिल चुका है, जैसे पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल के बाद जो मनी बैक मिल रहा है वो मनी बैक मिल जाता है, तो आपके मृत्यु दावा से, मृत्यु दावा का मतलब जो क्लेम आपको मिलना है नॉमिनी को, उससे वो मनी बैक नहीं काटा जाएगा। सोचिए कितना फ़ायदा है, यानी मनी बैक मिलने के बाद भी जितने की पॉलिसी है वो उसका सवा गुना प्लस बोनस नॉमिनी को मिलना ही मिलना है। ठीक है, एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे 820 नंबर प्लान है, 10 लाख की पॉलिसी ली है और कभी भी डेथ हो जाती है तो नॉमिनी को तुरंत साढ़े बारह लाख रुपए प्लस मृत्यु की अवधि तक का जो बोनस होगा वो नॉमिनी को मिल जाएगा। और दुर्घटना से अगर डेथ होती है तो बीमा धन का डबल यानी कि 10 लाख के बजाय 20 लाख प्लस उस समय तक का बोनस मिलेगा। ठीक है, और मनी बैक का पैसा नहीं काटा जाएगा। ठीक है, भले एक दो तीन आप मनी बैक ले चुके हैं वो अलग हो गया, डेथ क्लेम टोटल अलग होगा, यानी पूरा पूरा मिलेगा।
ठीक है, ठीक इसी प्रकार 821 प्लान में भी 25 साल की अवधि के दौरान कभी भी अगर डेथ हो जाती है तो बीमा धन का डबल, सॉरी बीमा धन का सवा गुना प्लस उस समय तक का बोनस मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर 10 लाख की पॉलिसी है और डेथ हो जाती है तो साढ़े बारह लाख रुपए प्लस उस समय तक का बोनस नॉमिनी को मिल जाएगा, और दुर्घटना पे 10 का 20 यानी कि डबल प्लस बोनस जो है वो नॉमिनी को मिल जाएगा। और यहाँ पे भी अगर आपको मनी बैक मिल चुका है तो वो मृत्यु दावा से नहीं काटा जाएगा, यानी मृत्यु दावा पूरा मिलेगा। ठीक है साथियों, इनकम टैक्स में छूट मिलता है, जो भी आपको मनी बैक मिलेगा हर पाँच साल पे, या जो भी मैच्योरिटी पे पैसा मिलेगा, अनफॉर्चुनेटली डेथ पे पैसा मिलेगा, वो इनकम टैक्स की धारा टेन टेन डी के तहत आयकर से मुक्त रहेगा, यानी एक भी रुपये टैक्स नहीं काटा जाएगा। और जो भी प्रीमियम आप इस पॉलिसी के अंतर्गत देंगे वो आप इनकम टैक्स की सेक्शन एट्टी सी के तहत छूट भी ले सकते हैं, यानी कि डेढ़ लाख तक का लिमिट है, डेढ़ लाख तक आप हर साल छूट ले सकते हैं। ठीक है साथियों, ये था हमारा मनी बैक प्लान। और मनी बैक प्लान दो प्लान को मैंने आज एक वीडियो में ही समझा दिया, 820 821 नंबर। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है इसको लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए हमारे चैनल को, और आपको ऐसे ही वीडियोज़ और मिलते रहेंगे। Have a nice day, keep smiling.